हेलो एबरीबर आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए स्पेशल आलू की टिकी लिए क्या ही हूँ बहुत ही कुर्क्री और बहुत ही रिस्पी उमीदा आप सबको बहुत पसंद आए कि इसे बनाना बहुत इजी है इसे बनानी से पहले मैं आप से पेस्ट करना चाहूँग कैसे बनाते है आलो की खुरक्री टिकी साबुदाना के पकोड़े या टिकी बनाने के लिए हमने ये लिया है अलू दो आलू बोयल हमने करश कर लिया अच्छे से मैश कर लिया हमने इसके अंदर हम एक कटूरी साबुदाना डालेंगे साबुदाने को हमने एक गंटे के लि अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, अगर आप गरम पानी में इसको डिप करके रखोगे तो ये गंटे में हो जाएगा, अगर आप इसे थंडे पानी में डिप करके रखोगे तो थोड़ा टाइम जादा लग सकता है, ये इसके अंदर हम डालेंगे एक चुटा चमच नम्मक, आमचुर पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च, मिर्च आप अपने ही साप से डाल सकते हैं, आप हरी मिर्च भी घाल सकते हैं, मैंनी डाली क्योंकि हम तिका जादानी, इसके अदर मैं डालूँगी कटा हराधनी, अच्छे से अम इसको मिक्स कर लेंगे, एक डो की तरा इसे तेल को मैंने गरम होने के लिए रख दिया है, यह हमारा दो त्यार हो चुका है, इसकी हम इस तरह से टिक्की बना लेंगे, आप देख रहे हैं, यह टिक्की बना के हमने त्यार कर लिए है, आप इसे डीप फ्राइ भी कर सकते हैं, शेलो फ्राइ भी कर सकते हैं, मैं इसे बाइम कर देंगे इसके नंदर हम एक एक तक्षी डाल देंगे, तरीं टिक्के मेने डाली है, फ्लेम को थुड़ा सा बीडियम कर देंगे, त्यूकि एकदम फ्लेम हाई पे यह बाहर से ब्राउम हो जाएगी और अंदर से इसका तच्छापन राए जाएगा, दीफ्राई के जरूरी है तेल में डालने के बार फ्लेम को कम कर देना है ताकि अंदर से पुरी तरह से पक जाए आप देख रहे हैं तिक्की जो है हमारी बन के त्यार है इसे हम किचन डॉबल पेपल पर दिखाल लेंगे इसी तरह से हम दूसरी तिक्की को भी फ्राइ कर देंगे यह हमारी साबू दाने की टिक्की बन कर तियार है बहुत अच्छी डीश है इसे आप प्राइ जरूर करें इसे आप दही के साथ चटनी के ले सकते हैं और स्नैक्स के अंदर भी से ले सकते हैं अगर आपको मेरी एर रिश्पी पिसंद आती है तो प्लीज मेरी वीडियो को ला इंक्यों